नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक नए और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर। यानी फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे एक दशमलव चार पाँच तीन छः यानी एक दशमलव पैंतालीस छत्तीस Hectare ज़मीन है तो उसको एकड़ और डिसमिल में कैसे बदलेंगे। साथ ही साथ बात करेंगे Hectare की वैल्यू, एकड़ की वैल्यू कितनी होती है, यानी पूरे डिटेल में आपको समझाने वाले हैं। अगर ये आप वीडियो पूरा देखते हैं तो अपने ज़मीन को या अपने आपके खेत के क्षेत्रफल को आसानी से एकड़ और डिसमिल में बदल पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि ये फ्रेंड्स का कमेंट आया था कि सर इस पर वीडियो प्रोवाइड कर दीजिए, तो मैं आपके प्रश्नों पर जो भी बन आते हैं प्रश्न कमेंट बॉक्स में, उस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूं। तो आपके भी मन में कोई प्रश्न है जिससे आप जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, इस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे एक दशमलव चार पाँच तीन छः Hectare ज़मीन है, तो इसे कैसे हम एकड़ और डिसमिल में बदलेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Hectare की, यानी एक Hectare का मान जो होता है वो क्या-क्या होता है, ठीक है। तो एक Hectare के वैल्यू अगर बात करें तो ये आपका दस हज़ार वर्ग मीटर के बराबर होता है, दस हज़ार स्क्वायर मीटर के बराबर होता है। वहीं अगर हम बात करें तो ये दो दशमलव चार सात एक एकड़ के बराबर भी होता है। डायरेक्टली आप एकड़ में बदल सकते हैं, यानी Hectare में डाटा उसको डायरेक्ट भी बदल सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक अलग मेथड भी बताऊंगा जिससे आप आसानी से बदल पाएँ। वहीं Hectare की बात करें तो आपका ये सौ एयर के बराबर होता है, यानी हंड्रेड एयर के बराबर होता है एक Hectare. वहीं अगर डिसमिल की बात करें तो ये दो सौ सैंतालीस दशमलव एक डिसमिल के बराबर होता है, ठीक है, दो सौ सैंतालीस दशमलव एक डिसमिल। अब ये डिसमिल की वैल्यू कहाँ इस्तेमाल होती है, तो ये डिसमिल की वैल्यू जो होती है वो आपका झारखंड हो गया, बिहार हो गया, तो इस एरिया में आपके बात करें तो पूर्वी भारत की तरफ इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब हम बात करेंगे सिंपली कि जैसे कि Hectare में दिया गया है एक दशमलव पैंतालीस छत्तीस Hectare, ठीक है। अब ये कुल क्षेत्रफल है एक दशमलव चार पाँच तीन छः, ठीक है, ये किस में है, Hectare में है। अब ये Hectare को हमें bigha में कन्वर्ट करना है, तो सबसे पहले हम आपको पहला मेथड जो बताएंगे वो बताएंगे कि वर्ग मीटर में बदल कर इसको एकड़ में बदलना सीखें। तो सिंपली एक Hectare की वैल्यू हमने आपको बताया दस हज़ार वर्ग मीटर होता है, तो सिंपल आप गुणा कर दीजिएगा, वन पॉइंट के बाद ये कितना है फोर फाइव थ्री सिक्स, ठीक है। इसमें क्या करेंगे आप, दस हज़ार का गुणा करेंगे, ठीक, यानी दस हज़ार का जब गुणा करेंगे तो ये किस में बदल जाएगा, स्क्वायर मीटर में बदल जाएगा। कुल खेत का क्षेत्रफल किस में बदल जाएगा, स्क्वायर मीटर में। तो सिंपल यहाँ पे दशमलव है, दशमलव हटाने के लिए आपको नीचे क्या करना पड़ेगा, चार जीरो लगाने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे चार अंक बाद यहाँ पे दशमलव लगा हुआ है, ठीक है। तो सिंपल चार जीरो से ये चार जीरो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, वैल्यू कितनी आ जाएगी, चौदह हज़ार पाँच सौ छत्तीस। ये किस में आएगा, स्क्वायर मीटर में, ठीक है फ्रेंड्स। यानी ये आपका कुल क्षेत्रफल हो गया वर्ग मीटर में। अब यहाँ पे एकड़ के बारे में समझ लेते हैं। तो एक एकड़ की वैल्यू जो होती है वर्ग गज में बात करें तो चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज बराबर होती है। वहीं अगर वर्ग मीटर की बात करें तो ये चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ वर्ग मीटर के बराबर होती है। ठीक है, तो एकड़ के बारे में भी मैंने अलग से वीडियो भी प्रोवाइड किया है चैनल पर, तो आप जाके देख सकते हैं। अगर कहीं दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, नहीं मिल रहा है वीडियो तो भी बताइएगा। यहाँ पे अगर वर्ग फुट की बात करें तो ये तिरालीस हज़ार पाँच सौ साठ वर्ग फुट बराबर होता है एक एकड़ की वैल्यू। ठीक, तो सिंपल अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि एक एकड़ की वैल्यू हमें पता चल चुकी है कितना, एक एकड़ की वैल्यू होती है चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ स्क्वायर मीटर। ठीक है, अब यहाँ एक वर्ग मीटर की वैल्यू अगर निकालते हैं तो ये, ये क्या हो जाएगा, चार हज़ार छियालीस नीचे आ जाएगा एकड़ के, यानी आप इसको कह सकते हैं एक स्क्वायर मीटर बराबर हो जाएगा एकड़ बटे कितना हो जाएगा ये चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ। अब आपको निकालना कितना था, जब ये एक स्क्वायर मीटर की वैल्यू आपको पता चल चुकी है, आपको निकालना था चौदह हज़ार पाँच सौ छत्तीस वर्ग मीटर का, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो इसके पहले आपको बताना चाहूँगा, ये मनुस्था लेक्चर्स नाम का यूट्यूब चैनल है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस पर हमने बहुत सारे खेतों से संबंधित, क्षेत्रफल से संबंधित वीडियो प्रोवाइड कर रखा है और जो भी प्रश्न आते हैं उस पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूं, तो इसी चैनल पर प्रोवाइड करता हूं। तो जाके आप लिंक से आप डायरेक्ट इस चैनल पर चले जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उस पर बहुत सारे वीडियो प्रोवाइड किए हैं, उसको जरूर देखिएगा। ठीक है, तो अब आपने देखा कि चौदह हज़ार पाँच सौ ये छत्तीस स्क्वायर यानी एक स्क्वायर मीटर मतलब एक वर्ग मीटर। अब अभी हमने देखा था कि एक स्क्वायर मीटर की वैल्यू जो निकाली थी हमने वो एकड़ बटे कितनी थी, चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ। तो सिंपल मैं आपको ये बता रहा हूँ कि यहाँ पे एक स्क्वायर मीटर की वैल्यू आप रख सकते हैं। तो ये वैल्यू कितनी है, ये है चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ। ठीक है, इसको भाग कर देना है, यानी सिंपल आपको कुछ करना नहीं है। आपका जो भी खेत का क्षेत्रफल है Hectare में उसको दस हज़ार से गुणा कर दीजिएगा और गुणा करने के बाद आप चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ से भाग कर दीजिएगा, ये डायरेक्ट एकड़ में चेंज हो जाएगा। ये आप कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो सिंपल जब आपने चार हज़ार छियालीस दशमलव आठ से भाग किया चौदह हज़ार में, तो ये जो वैल्यू निकल के आएगी वो तीन दशमलव पाँच नौ वन एक नौ, ये जो कि आप चार अंक तक ही ले जाइए, ये जाएगा वैसे बात की जाए तो सात छः सात अंकों तक जाएगा दशमलव के बाद, लेकिन आप चार अंक तक ही इसका इस्तेमाल करें ठीक रहेगा। यानी कुल खेत का क्षेत्रफल एकड़ में अगर बात करें तो तीन एकड़ से ज़्यादा है। अब बीघे में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। एक एकड़ की वैल्यू हमने अभी आपको बताई कि एक एकड़ की वैल्यू जो होता है वो एक दशमलव छः bigha होता है, वो भी पक्का bigha, ठीक है। तो एकड़ में जो भी डाटा आया है इसको आप एक दशमलव छः से अगर गुणा कर देते हैं तो ये आपका बीघे में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, सिंपल है। अब डायरेक्टली मैंने जैसे आपको बताया कि एक Hectare की वैल्यू दो दशमलव चार सात एक एकड़ होती है। एक Hectare की वैल्यू हमने आपको बताया ये होती है दो दशमलव चार सात एक एकड़, ठीक है। अब एक Hectare की वैल्यू है, आपको निकालना था एक दशमलव चार पाँच तीन छः, तो सिंपल में आप दो दशमलव चार सात एक का गुणा करके यहाँ से भी एकड़ में आप निकाल सकते थे, बशर्ते दशमलव के दो अंक बाद, यानी आपका जो तीन दशमलव उनसठ के बाद ये जो वैल्यू इधर वाली वैल्यू आएगी दशमलव के, वो आपका कम आएगा, इसलिए यही एक्यूरेट वैल्यू नहीं आती है। इसलिए आप वर्ग मीटर में चेंज करके बदलेंगे तो आप आसानी से इसका मान एकड़ में आसानी से आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि किस प्रकार से आप इसको डिसमिल में बदलेंगे। किसमें बदलेंगे? डिसमिल में। अब डिसमिल के लिए अलग से बहुत सारे प्रोसेस हमने अलग ऑलरेडी बताए हैं, लेकिन यहाँ पे सिंपल हम आपको बताना चाहेंगे कि एक एकड़ में आपका जो वैल्यू होती है, एक एकड़ बराबर सौ डिसमिल के बराबर होती है, ठीक है, यानी सौ डिसमिल के बराबर होती है एक एकड़ में। तो अभी आपने देखा कि तीन दशमलव पाँच नौ, ठीक है, एक नौ, ये क्या आया था? एकड़ आया था। अब एकड़ की जगह हमने आपको बताया सौ से गुणा कर देंगे तो सिंपली तीन दशमलव उनसठ इन और उन्नीस में, इसमें सौ के गुणा करेंगे तो सिंपल ये दशमलव जो है दो अंक आपका किधर चला जाएगा, दाएँ तरफ। तो आप डिसमिल की बात करें तो डिसमिल में कितना आ जाएगा, तीन सौ उनसठ दशमलव उन्नीस डिसमिल आपका कुल खेत का क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी हमने आपको बताया कि एक Hectare में दो दशमलव दो सौ सैंतालीस दशमलव एक डिसमिल होता है, तो डायरेक्ट भी आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं कि ये आपका दो सौ सैंतालीस दशमलव एक डिसमिल होता है, ठीक है, एक डिसमिल होता है आपका किसमें, एक Hectare में। आपको निकालना कितना था, एक दशमलव चार पाँच, तीन छः। तो सिंपल आपको क्या करना था, दो सौ सैंतालीस से गुणा कर देना, यानी दो सौ सैंतालीस दशमलव एक से गुणा करेंगे तो ये डिसमिल में चेंज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।